तो आज हम NCRT exercise में page number 22 पे एक बहुत important question है उसे करेंगे और यह जो question है वो acids की chemical property पे based है तो दीखें यह question क्या है कहते है कि जो कर्ड है या कोई भी सोर सबस्टेंस है उसे ब्रास या कॉपर के बरतन में नहीं रखना चाहिए क्यों now see before you start writing your answers in science you should underline the important or the keywords उसमें keywords को important जो भी है keywords उन्हें underline कीचिए देखें यहां पे क्या है हम बात कर रहे हैं कर्ड के बारे में we are talking about sore substances और साथ में ही बात हो रही है brass and copper की तो देखिए यहां पे हमारे पास सबसे पहले देखो हिंट समझने की कोशिश करो जब आपको question की proper understanding हो जाती है उसके बाद answers लिखना कुछ difficult नहीं रह जाता और cramming बिल्कुल नहीं करनी यहां पे देखिए हम किसकी बात कर रहे हैं we are talking about curd and sore substances एक चीज़ and then we are talking about brass and copper vessel अब देखिए acids की property में हमने पड़ा है that acids are sore in taste acids की property क्या है कि acids जो है वो sore रहते हैं टेस्ट में अब हमें यह भी पता है कि कर्ड में lactic acid होता है so the thing is curd है चाहया चार है pickle कोई भी sore substance है उसमें क्या रहेगा it will contain acids उसमें acid रहते हैं and if I talk about brass brass क्या है it is an alloy brass क्या है alloy alloy क्या रहते हैं दो यह दो से ज्यादा metals है उनके mixture को क्या कह देते हैं alloy अब alloy के रहे mix करके बनता है copper and zinc को देखिए जो copper है see you यह भी metal है और जो zinc है यह भी क्या है metal so here we are talking about acids and metals तो क्या आपको यहाद आ रहा है कभी acid या metal में कोई reaction देखा हो so question हमें क्या कह रहा है कि कहता कि अगर हमारे पास कोई copper vessel है मतलब कोई बरतन है हमारे पास किसका बना हुआ copper का मान लो अब इसमें हमने क्या आड कर दिया मान लो कर्ड कर्ड में क्या है acid अब जब कर्ड को इस copper vessel में डाल दिया तो अब ये कर्ड एंड कॉपर दोनों एक दूसरे के कॉंटेक्ट में आ गए मतलब acid किसके कॉंटेक्ट में आ गया copper के copper क्या है metal so any reaction कोई ऐसा reaction आपको पता हो acid और metal का we have done this acid कभी भी metal के साथ react करेगा तो हमेशा क्या gas release करेगा hydrogen gas और साथ में क्या बनेगा उसी metal का salt तो इसी तरह से जब copper के बड़तन में कोई भी source substance add किया जाता है उस source substance का जो acid है वो उस metal के साथ react करके क्या बनाएगा metal salt and hydrogen यह जो metal salt बना है यह edible नहीं है इसे हम खा नहीं सकते it is poisonous अगर यह poisonous है harmful है हमारे लिए तो यह food poisoning करेगा सो बताएगे क्या safe है किसी भी source substance या curd को brass या copper के vessel में रखना बिलकुल नहीं और क्यूं क्यूंकि यह milk के आपस में क्या बनाएंगे metal salt जिससे कि हमें क्या हो सकती है food poisoning हम बिमार पड़ सकते हैं अगर कुछ खाकर हम बिमार ही होंगे तो ऐसा खाएंगे ही क्यूं so this is the reason that why we should not kept curd and sore substances in copper और brass vessels तो यह है हमारा answer तो एक बर आपको concept समझ में आगे answers क्या है उसे sentences में जोड़ना है we can write it so देखिए अब इन ही चीजों को use करते हुए हम हमारा answer लिखेंगे so what we will write in our answer that curd and sore substances contain acids इन में क्या रहते हैं acids when an acid reacts with a metal जब कोई acid react करेगा metal के साथ कैसे metal के साथ जैसे की copper क्योंकि उन्हें हमें question में copper given है तो हम वो चीज लिखेंगे में reacts with a metal such as copper then it releases क्या release करेगा definitely है hydrogen gas then it releases hydrogen gas and a metal salt is produced and a metal salt is produced साथ ही क्या बन जाता है metal salt this metal salt is not edible उसे हम खा नहीं सकते this metal salt is harmful and can cause क्या cause कर सकता है and can cause food poisoning करेगा तो इसलिए हम कर्ड या सोर सबस्टेंसे को ब्रैस या अपर वैसल में नहीं रखते हैंस कर्ड एंड सोर सबस्टेंस अर नवाट कंट इं कॉपर और ब्रास विसल्स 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 ये रखते हैंड आदी झाल झाल